Hello viewers, welcome back to Naeem English Club. आज हम देखेंगे डिफरेंस बिटवीन इन, इनटू और ऑन टू। इन, इनटू और ऑन टू में जो फ़र्क है उनको देखेंगे। तो सबसे पहले है इन। जब कोई चीज़ किसी चीज़ के अंदर पहले से मौजूद हो तो उसको कहेंगे इन। हमने वो थर्स्टी क्रो वाली कोटेशन पढ़ी थी, there was little water in the jug, यानी कि पहले से ही जग में थोड़ा पानी था। तो इसके लिए जब कोई चीज़ पहले ही मौजूद हो तो उसके लिए इस्तेमाल करते हैं इन। ये ज़रूर याद रखिएगा, पहले के लिए इन। वो मैंने कोटेशन की एग्जांपल दे दी, यहाँ ग्लास में पहले से पानी है तो इसके लिए मैंने क्या इस्तेमाल किया, in. There is little water in the glass और इन the जग। अब चलते हैं इन टू। जब कोई चीज़ बाहर से किसी चीज़ के अंदर डाली जाती है तो उसको कहते हैं इन टू। तो वो जो सियाना कौवा था उसने क्या किया, he threw some pebbles into the jug. जब बाहर से कोई चीज़ एग्जैक्ट अंदर डाली जाती है तो उसको कहते हैं इनटू। पिक्चर में भी आपको पानी बाहर से ग्लास के अंदर डाला जा रहा है। He threw some water in the jug और इन the glass, यानी कि जब बाहर से कोई चीज़ एग्जैक्ट किसी चीज़ के अंदर डाली जाती है तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है इनटू। अब चलते हैं ऑन टू। ऑन टू से मुराद ना ही पहले से अंदर और ना ही बाहर से अंदर। जब कोई चीज़ बाहर से बाहर चली जाए, यानी कि जंप कर जाए बाहर से ऊपर से, तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है ऑन टू। पिक्चर में आपको नज़र आ रहा है, he jumped on to the stream, उसने स्ट्रीम के ऊपर से जंप किया, यानी कि पंजाबी में हम ये भी कह सकते हैं बारो बार, यानी कि अंदर जाने का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं, उसके लिए इस्तेमाल करते हैं ऑन टू। बाहर से ही उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है ऑन टू। उम्मीद नहीं, यकीन है आपको समझ आ गई होगी। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Take care, bye bye.